बिस्मिल्ला रुख्मान रुरहीम, असलाम लेकुम ग्लास, आज का जो मारा लेक्चर है ये एक नेक्स चाप्टर पे है, जिसमें हमने मार्क्टिंग इन्फॉमेशन सिस्टम को डिसकुस करना है, ठीक है, और इससे पहले हमने मार्क्टिंग प्लैन को डिसकुस किया था, ठी ठीक है, तो प्रिविएस टेप्टर में से हमने मार्क्टिंग प्लैन तक ही उसको करना है, आज हम इसको करते हैं कि मार्किटिंग इन्फॉमेशन सिस्टम, MIS, क्या होता है, देखें, अभी हमारा जो ये कोर्स है, वो है मार्केटिंग मैनेक्मेंट, मार्केटिंग इन मैने है, कितनी बनानी होती है, इसको एडवर्टाइज कैसे करना होता है, इसको डिलीवर कैसे करना होता है, ठीक है, ये सारी चीज़ें हमने देखनी होती है, मार्केटिंग के अंदर, तो जाहिर है कि इन सब काम के लिए हमें इन्फॉमेशन चाहिए होती है, ठीक है, ये ऐसे ह आपकी compactors sale कर रहे हैं उनकी sales का data historical data ठीक है customers जैसे हैं आपके उनका behavior उनकी liking उनकी disliking ठीक है और उनकी preferences ठीक है उनका lifestyle उनकी income का data ठीक है और उनकी age group हो गया ठीक है उनकी detail ठीक है उनका culture मतब उनकी सारी चीज़ें ठीक हो गया और इसके इलावा आपने manufacturing वगारा करनी है उसके हवाले से जो data होगा तो यह सारा data collect करने के लिए आपको information चाहिए ठीक है तो जो marketing information system है इसके अंदर वो तमाम लोग जो कि आपको data collect करके देते हैं ठीक है वो equipment जो कि आप data collection में utilize करते हैं और वो procedures जिसके थूँ आपने वो data collect करना है ठीक है ठीक है और आपने पिर उसको उस data को जारा analyze करना है ठीक है उसको evaluate करना है ठीक है और फिर आपने उसको आगे provide करना है जैसे company के company का data है तो वो भी आपको formulate करना होता है जैसे आपको अपनी previous जो sales होती है पर एक्जंबल उसको data भीजना होता है ठीक है वो जो sales होती है वो आपको help करती है आपकी future की sales को determine करने में या predict करने में ठीक है तो वो चीज होती है उसके अंदर इस तेहां से क्याओ आप sort, analyze, evaluate and distribute needed timely and accurate information to marketing decision makers ठीक है तो इसको गहते है marketing information system तो यह जो analysis है इसको करने के लिए आपको planning की जरूरत है implementation, control responsibilities, marketing managers हो गए जाहर है कि आपने क्या करना होता है आपने planning भी करनी है आपने उसको execute भी करना है आपने चीज़ों को control भी करना है तो यह marketing managers होंगे उनको information चाहिए क्यों हो गया जार है कि उन्होंने marketing environment के बारे में उनको developments के बारे में उनको information चाहिए तो इसके लिए क्या होगा MIS क्या करेगा MIS जो system होगा यह assess करेगा कि company managers यह उसको किस तरह की information चाहिए फिर वो information कठी करने करेगा ठीक है और फिर उसको timely जिस time पे वो information चाहिए यह वो information provide करेगा इसको यह बढ़ी important बात यहां पर किया है कि MIS का रोल क्या है कि वो assess करेगा managers की information need को जाया information की base में हम चल रहे होते हैं तो information need को वो assess करेगा फिर क्या करेगा जो needed information है उसको develop करेगा और फिर उसको timely distribute करेगा ठीक है internal company के जिए उसमें से information कर ली जाएगी ठीक है marketing intelligence activities से marketing research से marketing decision support analysis different चीज नहीं है different sources होंगे जिसके तुरू information जो है वो collect कर ली जाएगी अच्छा जी अब इसमें हमारे पास ना जैसे पहला source है internal company records तो marketing manager जो है वो internal reports जो हूंगी company की उन पर depend करेंगे लाहरे होंगे अपनी देखे ना अब उनने decision लेना है कि उनने अगले साल कितनी चीजें produce करनी है कितने number of units products produce करने है अपनी product के तो ये इसके लिए उनको data चाहिए होगा अपनी company की sales जो previous sales होगी historical sales होगी उनका data चाहिए होगा ठीक है तो internal reports यह होगी जिसमें orders होंगे कि पिछले साल हमें कितने orders receive हुए कितनी हमारी sale हुई हमारी product का क्या price था ठीक है हमने कितनी पैसों में बनाई inventory हमारे पास कितनी हाँ ठीक है फिर receivables कितनी है create हुए receivables क्या होते हैं जब आप चीज़ें उधार पर देते हैं ना class जब company अपनी product को उधार पर बेचती है तो फिर क्या होता है उसके पास cash नहीं आता उसके पास receivables आतने है यानि इतनी इमाम उसमें receive करनी होती है वो उसके लावा payables भी होते हैं जब आपने उधार पे raw material purchase किया तो आपने उन और आपको बहुत सारे problems का पता चल जाएगा ठीक है रहर साल के आपको receivables का पता चलेगा receivables जो होते हैं जब आपको जब आप उधार पर अपनी product को सेल करते हैं तो उसमें क्या होता है उसमें यह होता है कि एक है cash cable दे है जम्राइब में आपको वापस करेंगे उधुशर उधार लेते हैंốn जासे किया है कि मैं आपको कुछ प्रिदया पने कर दी कुछ आपने कुछ आपको कुछ प्रेम्र आपके कर दी क problema को थी कि मैं आपको उसका जो प्रिंग श्ट्रीयमिंट सिंपने और प्रेंट चयुग किने में पता चलती है उसका प्रिंडिय। कि व्हाँ से यह लोगीत संयह जाएं है आ najbardziej सबस्दात करने यह लोगते हैं है order to payment यानि sales representatives है जैसे dealers है customers dispatch the orders to the firm the sales department repairs invoices and transmits copies to various departments यानि क्या होता है वो ये बदा रहे है कि जब company की product sale होती है लोग customers जो हो order करते है हमें यह product चाहिए ठीक है तो क्या होता है कि जो sales departments होते है वो क्या करते है sales department को पता होगा कि यह हमारी इतनी products चली गई है यह इतना उनका order आ गया है ठीक है तो order to payment cycle होता है यानि क्या होता है कि किस time आपके पास यानि मैं company के point of आपको पता है कि यह data है और फिर आपको किस time उसकी payment receive हुई ठीक है तो यहां तक का जो आपका यह सफर है ठीक है इसको कह रहे है वो order देते है company को ठीक है company यह बस order आ गया कि यह हमें इतनी product चाहिए sales department जो है को क्या करेगा उसने यह order की जो information है यह तमाम तर other departments को देनी है और invoices जो हो त्यार करने है जो items out of stocks होंगे ठीक है उनको दुबारा order कर दे जाएगा shipped items are accompanied by shipping and billing documents that are sent to various departments यह नी जाहर है क्या होता है कि company बस order आते है company फॉरन ही उनने क्या करती है product को उनकी invoices बनाके ठीक है ना payment की जो होती है और अपनी product जाना वो deliver कर देती है ठीक हो गया वो गता है कि आजकल के दौर में उन companies को पसंद किया जाता है कि जो quickly और बड़ी ही accurately क्या करती है यह performance देती है यह आप order करें और आपको within time delivery मिल जाए यह चीज़ बड़ी important है आजकल के दौर में ठीक है वो गया होता है customers आजकल online भी orders कर देते हैं ठीक हो गया त तो computerize जो है ना warehouse जो क्या करता है इन orders को fulfill करता है जैसे हम देखें हम खाइवाटे कपड़े परचेज कर लेते हैं online online shopping ठीक है तो इसमें क्या होता है electronic data interchange है ठीक है internet sent to improve the speed accuracy and efficiency of the order to payment cycle मत्रब जाहरा है कि आपने बहुत सारे systems हैं जिनके थूँ आप जाहरा है यह जो process है यह ब जाहरा है और आजकल के दौर में कस्टूमर्स को खांद करते हैं जिन ब्रैंड से तेखे ना अगर प्रोड़क आपको online मिल जाती है जल्दी तो आप उसको जल्दी ले ले लेंगे और अगर वो जल्दी नहीं मिलेगी रहा है तो कस्टूमर्स आपके switch कर जाएंगे यह नि आपको छोड़के किसी और company से purchase करना शुरू कर देंगे ठीक है तो इस टीस को आपने बड़ा अच्छा maintain करना है फिर क्या होता है marketing managers जो है उनको चाहिए need up to the minute reports on the current sales है उनने अपनी current sales का जो data होगा वो भी चाहिए होता है ठीक है तो इसके लिए बड़े system है जिसमें होता है कि अपडेट होती रहती है company के जी आज की date तक हमारे इतनी sales हो गई है ठीक है यह चीज़ बड़े important है sales force यान इसके लिए systems available है जिनके थूँ इसको manage के जाता है ठीक हो गया armed with laptop computers sales representatives can access information about the prospects and customers and provide immediate feedback and sales report prospects क्या होते है prospects यानि वो लोग जो कि आपकी product purchase करने में interested होंगे उन्हें हम कहेंगे prospects और जो purchase कर चुके होंगे वो हमारे होंगे customers ठीक है ठीक है ठीक हो गया तो यानि prospects हमारे expected customers भी है ठीक है तो क्या होता है जो sales representative होते हैं उनके पास सारे computers हैं laptops हैं वो उनके थ्रूज है जैसे उनके पास orders की information आती है वो अपना जो data है उसको update करती रहते हैं इसमें examples कुछ नहीं है इन्हें करने की जो हो जरूवत नहीं है ठीक है आके आजाता है कि यह company का marketing information system है इट शूद रिप्रेजेंट अ क्रॉस्टेंट है उसमें क्या है कि ménagers को क्या जाहर है कि मैनेजर सोचते हैं कि हमें यह चीज चाहिए हैने इन्हों मीशन चाहिए होती और actually उन्हें क्या इन्वमेशन चाहिए होती है और economically किस type की information collect करना possible होता है useable faisable, feasible क्या होता है, feasibility क्या मतलब होता है, елей pal future usable होना क्या होता है, feasible means कि वो चीजुँ गो कि आप actually कर सकें, उसको कहते है feedable होना, लिस जिशका आप actually नहीं कर सकते, उसका मतलब وہ feasible नहीं है, याणि यह झान है, अगर मैं काँगी तो है मैं तो चांज पहोँ जाओंगी लेकिन मेर लिए यह पॉसिबल नहीं है इस को कहते हैं फीजिबल इसको देखना है कि आप कौन से इंफोमिचन कलेक्ट कर सकते हैं और आप से फीजिबलिटी तो यह देखना है जो रहा ग्लेक्ट कर पाएंगे वही आपकि असके अंद What information do you need to make these recensions? What information do you regularly get? मतलब इसके तब भी question जो आपको help करेंगे Marketing Information System के हवाले से, ठीक है? Marketing Information System के हवाले से आप हमें जो है na इंडियोंने, Understandable करना है, Understanding Create करना है तो आया वो के Management Information System का हमें पता जल गया होगा इस lecture से